हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लास फिफ्थ का चैप्टर नंबर 11 करेंगे, page number 146, area and its boundary. यानी कि इस चैप्टर में हम जो, जो हम समझेंगे वो एरिया और बाउंड्री के बारे में समझेंगे कि एरिया और बाउंड्री क्या होता है। जो भी हमें शेप दे रखी होगी उसकी एरिया और बाउंड्री। इससे पहले हमने एक चैप्टर किया था जिसमें मैंने आपको एरिया और पैरामीटर के बारे में भी बताया था। तो आज भी मैं आपको पहले, सबसे पहले ये समझा देती हूँ कि एरिया और बाउंड्री क्या होता है। कोई भी शेप हो, जैसे कि ये एक शेप दे रखी है, अब इस शेप के जो अंदर है, ये जो अंदर का जितना भी पार्ट है इसको हम एरिया बोलते हैं। ठीक है, कोई भी शेप दे रखी है, अगर जो भी इसका अंदर का पार्ट होता है उसको हम एरिया बोलते हैं। और जो इस साइड में इसकी बाउंड्री होती है इसको हम पैरामीटर बोलते हैं। तो एक तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है एरिया एंड पैरामीटर, यहाँ पे लिखा है एरिया एंड इट्स बाउंड्री मतलब पैरामीटर। एरिया और पैरामीटर के बारे में इस चैप्टर में बात हो रही है। हमें कई चीजों का इस चैप्टर में एरिया और पैरामीटर निकालना होगा। तो यहाँ पे जो है हमें ये जो शेप दे रखी है इसकी जो भी बाउंड्री है उसको हम पैरामीटर कहते हैं। जो अंदर का जो पार्ट होता है, जितना भी स्पेस होता है उसको हम एरिया बोलते हैं। क्लियर। अब जो है यहाँ पे लिखा हुआ है who slice is bigger. Parth and Gini bought aam papad dried mango slice from a shop. Parth और गिनी ने एक आम पापड़ खरीदा एक शॉप से। Their pieces look like this. उनके जो पीसेस थे वो इस तरीके के दिखते थे, एक ये और एक ये। Both could not take out whose piece has bigger. दोनों में से कोई ये पता नहीं लगा पा रहा था कि किसका पीस बड़ा है। Suggest some way to find out whose piece is bigger, discuss. अब आप कोई ऐसा तरीका बताइए कि जिससे ये पता चले कि किसका पीस जो है वो बड़ा है। A, a, a friend of Parth and Gini showed one way using small square. उन्होंने एक तरीका देखा, म-, मतलब कि उन्होंने एक, एक, उनको एक, अ, एक तरीके से एक शोड वन वे, उन्होंने एक रास्ता दिखाया यूजिंग स्मॉल स्क्वायर, जिसमें कि उन्होंने एक स्मॉल स्क्वायर इस तरीके से दिखाया। ठीक है, कि इस तरीके से जो है वो पता लगा सकते हैं कि किसका जो स्क्वायर है, अ, जो किसका जो आम पापड़ है वो बड़ा है। तो सबसे पहले यहाँ देखते हैं the length of piece A is 6 centimetre. अब जो लेंथ ए है, इसकी जो लेंथ, जो ये पीस है इसकी जो लेंथ है वो 6 सेंटीमीटर दे रखी है। ठीक है, so 6 square of side 1 centimetre can be arrange its length. अब इसने जो एक स्क्वायर बनाया है, इसने एक इनको एक रास्ता मिला, एक इनको तरीका मिला ये ढूँढने के लिए कि दोनों में से किसका आम पापड़ बड़ा है। तो उसने एक स्क्वायर बनाया 1 सेंटीमीटर का, इसकी जो चारों साइड्स है वो 1 सेंटीमीटर है और यहाँ पे जो इसकी लेंथ दे रखी है वो 6 सेंटीमीटर दे रखी है। तो so square of side 1 centimetre can be arrange and its length. तो जितने भी इस, ये जो यहाँ पे जो 6 सेंटीमीटर दे रखी है, तो 1 1 सेंटीमीटर के डिस्टेंस में क्या करा उसने सारे स्क्वायर्स लगा दिए, जैसे कि यहाँ पे दिखाया हुआ है। ये ऐसे उसने एक एक स्क्वायर जो है सब में 1 1 सेंटीमीटर का लगा दिया इसकी लेंथ पे। उसके बाद बोला हुआ है the width of A is 5 centimetre. इसकी जो विड्थ यानी कि जो चौड़ाई दे रखी है, विड्थ दे रखी है, वो 5 सेंटीमीटर है। ऐसे उसने क्या किया, यही वाला स्क्वायर उसने विड्थ के साइड पे भी अरेंज कर दिए।
Five square can be arrange along its width. तो यहाँ पे क्या हुआ, इधर तक जो हमारे सिक्स स्क्वायर अरेंज हो गए लेंथ में और विड्थ में फाइव स्क्वायर अरेंज हो गए। अब इन्होंने बोला है all together how many squares can be arrange on it. अब पूरे में कितने स्क्वायर अरेंज होंगे, अगर हम पूरे में बताएँ तो कितने स्क्वायर्स अरेंज होंगे। बहुत सिंपल है, इसकी जो लेंथ हमें दे रखी है वो सिक्स सेंटीमीटर दे रखी है और विड्थ जो है वो फाइव सेंटीमीटर दे रखी है। तो एक तरीके से यहाँ पे जो है सिक्स स्क्वायर्स हैं और यहाँ पे जो है ये फाइव स्क्वायर्स हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि सारे में कितने स्क्वायर्स आएँगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें करना है six into five, six into five is equal to thirty. ठीक है, यानी कि all, all together how many squares can be arrange on it, six into five is equal to thirty. तो यहाँ पे ये क्योंकि ये सिक्स है और ये फाइव है, जब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो बीच के भी निकल आएँगे। So the area of piece A is equal to dash square metre. तो जो ए एरिया है, ये जो ए पीस है, इसका एरिया कितना होगा, इसका एरिया उतना ही होगा ना जितने इसमें स्क्वायर्स लगे होंगे। बहुत सिंपल है क्योंकि सब एक एक सेंटीमीटर का स्क्वायर है, तो जितने इसमें स्क्वायर्स लगे होंगे उतना ही इसका एरिया होगा। और कितने स्क्वायर्स इसमें लगे हैं, थर्टी लगे हैं, तो इसका एरिया कितना हो गया, थर्टी स्क्वायर सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद है in the same way find the area of piece B. अब हमें इसका भी इसी तरीके से एरिया निकालना है। उन्होंने सिंपल बोला है इन द सेम वे, इसी तरीके से जो है find the area of piece B. इसी तरीके से हम पीस बी का भी जो है, अ, एरिया निकालेंगे। अब पीस बी का एरिया, लेकिन उन्होंने यहाँ क्या बोला है, सेम इसी तरीके से निकालना है स्क्वायर से ही। तो हम इसी तरीके से निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे भी जो उन्होंने यहाँ पे भी अगर एक एक स्क्वायर सेंटीमीटर का अगर वो यहाँ पे लगा देते हैं तो कितने यहाँ पे सेंटीमीटर आएँगे स्क्वायर, अगर वन वन सेंटीमीटर का मेजर करके लगाते हैं तो कितने इलेवन स्क्वायर्स आ जाएँगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ ये इलेवन सेंटीमीटर है, ये थ्री सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे थ्री स्क्वायर्स आ जाएँगे। तो क्या करेंगे हम, eleven into three is equal to thirty three square centimetre, यानी कि इसके अंदर कितने स्क्वायर्स आएँगे, थर्टी थ्री आएँगे। तो इसका एरिया कितना हो गया, thirty three square centimetre. Eleven into three is equal to thirty three square centimetre. अब देखो ये जो हमें दो शेप दे रखी हैं, एक ये दे रखी है और एक ये, दोनों जो है वो रेक्टेंगल हैं। जब भी हमें रेक्टेंगल का एरिया निकालना होता है तो हमें एक चीज हमेशा याद रखनी है कि जब भी हमें रेक्टेंगल का एरिया निकालना तो जो भी उसकी लेंथ और ब्रेथ, यानी कि ब्रेथ, लेंथ और ब्रेथ जो भी दे रखी होती है, हम उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, लेंथ, लेंथ इनटू ब्रेथ। ठीक है, जो भी इसकी लेंथ दे रखी है, लेंथ इसकी इलेवन दे रखी थी, ब्रेथ इसकी थ्री, तो इलेवन इंटू थ्री हो गया। लेकिन उन्होंने हमें स्क्वायर से पूछा था तो स्क्वायर से भी सेम निकलेगा क्योंकि वन वन सेंटीमीटर का स्क्वायर है, तो इलेवन स्क्वायर इधर आएँगे, थ्री इधर आएँगे, तो eleven into three thirty three square centimetre. ठीक है, तो ये चीज आपको याद रखनी है कि जब भी हमें रेक्टेंगल का एरिया निकालना है तो उसको लेंथ इनटू ब्रेथ करते हैं। ठीक है, और उसके बाद मैं आपको कुछ फॉर्मूलेज बता दूँगी जब ये वीडियो जो आज की जो वीडियो हमारी कंप्लीट होगी उसके बाद मैं आपको चार पाँच जो है फॉर्मूलेज बता दूँगी जिससे कि आपको याद रहेगा कि पैरामीटर निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला लगता है और रेक्टेंगल निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला लगता है। अब हमारे ये वाला तो कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है कवर विद स्टैम्प। अब यहाँ पे एक स्टैम्प दे रखी है, इस पूरे जो ये जो हमें यहाँ पे रेक्टेंगल दे, दे रखा है इसको पूरे स्टैम्प से कवर करना है। कैसे करेंगे? उन्होंने बोला है कि जो ये स्टैम्प है इसका एरिया जो है वो फोर स्क्वायर सेंटीमीटर है। इस स्टैम्प का एरिया फोर स्क्वायर सेंटीमीटर। तो guess how many such stamp will cover it big rectangle. तो इस पूरे रेक्टेंगल में कितनी स्टैम्प्स आएँगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको पहले हम स्केल से मेजर कर लेते हैं ताकि हमें स्क्वायर की लेंथ और विड्थ जो है वो पता चल जाए। जब हम इसको यहाँ से मेजर करेंगे, जीरो से मेजर करना है आपने, स्टार्टिंग से नहीं करना इसमें। तो जब आप जीरो से इसको मेजर करेंगे तो ये टू सेंटीमीटर इसकी जो है ये लेंथ आएगी। अगर आप विड्थ भी देखोगे वो भी इसकी टू सेंटीमीटर आएगी। It means ये एक स्क्वायर है जिसकी लेंथ और विड्थ जो है वो बराबर है, चारों साइड जो है स्क्वायर की इक्वल होती है, तो इसकी भी ये इक्वल है, ये एक स्क्वायर है। अब ये इस स्क्वायर स्टैम्प को हमने पूरे रेक्टेंगल में बताना है कि कितनी आएँगी। Guess how many such stamp will cover this big rectangle, कितनी आएँगी इसके अंदर। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले जो हमारे हमें ये लेंथ दे रखी है इसको हम पूरा मेजर कर लेंगे। तो जब हम मेजर करेंगे तो जो पूरे रेक्टेंगल की जो लेंथ आ रही है वो आ रही है फोर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। अब जो इसकी विड्थ आ रही है वो कितनी आ रही है, वो आ रही है एट सेंटीमीटर, यानी कि इसकी लेंथ कितनी हो गई फोर्टीन और विड्थ कितनी हो गई एटीन। अब जो इसमें स्टैंप है वो टू सेंटीमीटर की है, ठीक है। तो अगर हम इसकी लेंथ में कितनी स्टैम्प्स आएँगी, यानी कि हम टू टू सेंटीमीटर काउंट करके लगा सकते हैं। जैसे कि ये टू सेंटीमीटर में मैंने निशान लगा रखे हैं, एक स्टैम्प इधर आ जाएगी, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, टोटल कितनी हो जाएँगी दो। अगर जब आप two two, two two centimetre पे जब आप इसको मेजर करोगे इस तरीके से, तो आप पॉइंट लगा लेना। जैसे कि पहली स्टैम्प तो पहले टू पे है, फिर दूसरी फोर पे, फिर सिक्स पे, फिर एट पे, फिर टेन पे, फिर ट्वेल्व पे, इस तरीके से लगाएँगे तो कितनी हो जाएँगी यहाँ पे ये टोटल कितनी हो जाएगी, one two three four five six seven, total जो है वो सेवन स्टैम्प्स हो जाएँगे यहाँ पे। इसकी जो यहाँ पे हमें लेंथ दे रखी है। अगर हम ऐसे ही वृत्त का देखें इसका जो इसकी यहाँ पे दे रखी है एट सेंटीमीटर दे रखा है, तो पहले तो हमारी पहली वाली तो पहले से हमें टू सेंटीमीटर पे दे रखी है, फिर टू सेंटीमीटर और फिर टू सेंटीमीटर, कितनी हो जाएगी यहाँ पे थ्री स्टैम्प्स हो जाएँगी इस तरीके से। यानी कि ये इस तरीके से जो है ये आप इसको स्केल से कर सकते हो।
ऐसे जो है ये हमारी यहाँ पे लेंथ में हमारी सेवन स्टेम्स आ जाएँगी और यहाँ पे हमारी ये थ्री स्टेम्स आ जाएँगी। ठीक है, तो अब हमें बताना है कि इस रेक्टेंगल का जो, कि इस रेक्टेंगल में टोटल कितनी स्टेम्स आएँगी। ठीक है, तो यहाँ पे कितनी स्टेम्स आ गई, सेवन, और यहाँ पे कितनी आ गई, थ्री स्टेम्स। ठीक है, क्योंकि ये टू टू सेंटीमीटर है और यहाँ पे ये, यहाँ पे भी हमें ये टू टू सेंटीमीटर दे रखा है। तो टोटल यहाँ पे ये फोर स्टेम्स हैं, थ्री नहीं है, वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पे ये सेवन है और यहाँ पे ये फोर है, तो हम क्या करेंगे, सेवन इंटू फोर कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, यानी कि टोटल इसमें कितनी स्टेम्स हो गई, ट्वेंटी एट स्टेम्स हो गई। आप काउंट भी कर सकते हो उसको, जब आप काउंट करोगे ट्वेंटी एट ही आएगा। तो सेवन स्टेम्स यहाँ पर हैं और फोर स्टेम्स यहाँ पर है, तो सेवन इंटू फोर कितना हो गया, twenty four, sorry twenty eight. तो टोटल जो है वो यहाँ पे ट्वेंटी एट स्टेम्स है। उसके बाद जो पीछे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है कि measure the yellow rectangle, it is fourteen centimetre long. अब जो यहाँ पे हमें रेक्टेंगल जो हमें पीछे दे रखा है, ये जो रेक्टेंगल हमें दे रखा है, उन्होंने बोला है कि इसको मेजर करो, इसकी जो लॉन्ग मतलब कितना लॉन्ग है, हमने इसको मेजर किया था ना, तो कितना सेंटीमीटर आया था, फोर्टीन सेंटीमीटर आया था। How many stem can be placed along its length, इसकी लेंथ में कितनी स्टेम्स आई थी, यहाँ पे हमने लिख किया था, इसकी लेंथ में कितने स्टेम्स है, one two three four five six seven, कितनी स्टेम्स आई हैं इसमें, सेवन स्टेम्स आई हैं। और how many width is the rectangle, rectangle की जो विड्थ थी वो कितनी है, एट सेंटीमीटर है। तो how many stem can be placed of width, width में कितनी आई थी, फोर आई थी, विड्थ में फोर आई ना, one two three four, four आई है। उसके बाद है how many stems can need cover the rectangle, अब पूरे रेक्टेंगल कितने स्टेम्स ने कवर किया था, सेवन इसकी लेंथ में थी और फोर इसकी विड्थ में थी, तो सेवन इंटू फोर कितना हो गया, ट्वेंटी एट। टोटल जो है how many stems need cover the rectangle, पूरे रेक्टेंगल को कवर करने के लिए ट्वेंटी एट स्टेम्स लगी हैं। तो उसके बाद how close your earlier guess, आपने पहले क्या गेस लगाया था और उसके बाद जो आपने डिस्कस किया तो क्या आया, आपका एक्यूरेट आया। ठीक है, what is the area of rectangle, अब पूरे रेक्टेंगल का एरिया कितना है। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैंने आपको पहले ही बताया था, जब भी हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालते हैं तो उसका जो फॉर्मूला है लेंथ इनटू ब्रेथ, यानी कि जो भी उसकी लेंथ दे रखी है और जो भी उसकी ब्रेथ दे रखी है उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो लेंथ कितनी दे रखी है यहाँ पे, फोर्टीन दे रखी है और विड्थ कितनी दे रखी है, एट दे रखी है। तो फोर्टीन इंटू एट करेंगे तो क्या आएगा, वन वन टू। ठीक है, तो इसका जो रेक्टेंगल का जो एरिया है वो क्या आया, one one two, one hundred twelve. उसके बाद what is the perimeter of rectangle. अब हमें पैरामीटर निकालना है इस रेक्टेंगल का। पैरामीटर कैसे निकालते हैं, ये देखो, ये लेंथ और ये ब्रेथ। जब भी हमें एरिया और जब भी हमें पैरामीटर निकालना होता है रेक्टेंगल का, तो उसका फॉर्मूला होता है two into L plus B, यानी कि टू जितनी भी लेंथ है, लेंथ कितनी थी इसकी, अ, फोर्टीन थी, तो जो भी लेंथ और ब्रेथ होती है उन दोनों को पहले हम प्लस कर लेंगे और जो प्लस करके आंसर आएगा उसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फोर्टीन और एट को दोनों को प्लस कर देंगे। प्लस करके क्या आएगा, फोर्टीन एट को ट्वेंटी टू, अब ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर्टी फोर, यानी कि, अ, पैरामीटर जो इस रेक्टेंगल का है वो है फोर्टी फोर सेंटीमीटर। ठीक है, आज हम इसी पेज तक करेंगे, पेज नंबर one forty eight. Next video में हम इसका आगे करेंगे। अब यहाँ पे कुछ प्रैक्टिस टाइम दे रखा है। अब्बास प्लान्स और to tile his kitchen floor with green square tiles. अब यहाँ पे एक फ्लोर दे रखा है, इसके ऊपर एक ग्रीन कलर की जो टाइल है इसको लगानी है। इसने सोचा है कि इस किचन के फ्लोर पे ऐसी ग्रीन कलर की टाइल वो लगाएगा। Each side of the tile is ten centimetre. अब जो टाइल की साइड है वो टेन सेंटीमीटर दे रखी है। His kitchen is two two, uh, two hundred twenty centimetre length, और जो किचन की लेंथ है वो टू ट्वेंटी दे रखी है और किचन की जो विड्थ है वो वन एटी दे रखी है। तो how many tiles will be need. तो पूरी किचन में कितनी टाइल्स लगेंगी, पूरी किचन में कितनी टाइल्स लगेंगी, इसके लिए हम क्या करेंगे, we know that, हम जानते हैं कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल, यानी कि रेक्टेंगल का जब हम एरिया निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला लेंथ इनटू ब्रेथ करते हैं। तो जो किचन है उसका जो शेप है वो रेक्टेंगुलर का है, तो area of floor of kitchen भी सेम होगा, लेंथ इनटू ब्रेथ, यानी कि जितनी भी उसकी लेंथ दे रखी है और जो ब्रेथ दे रखी है किचन की, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो किचन का एरिया निकल आएगा, क्योंकि किचन जो है वो रेक्टेंगल शेप में है। किचन का एरिया तब निकल आएगा जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, लेंथ इनटू ब्रेथ। ठीक है, उसके बाद also we know that area of square. अब एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, जब हमें स्क्वायर, अब जो टाइल है वो स्क्वायर शेप की है, जब हमें उसका, अ, श-, निकालना होता है एरिया स्क्वायर का तो हम साइड इंटू साइड का फॉर्मूला लगाते हैं, क्योंकि उसकी चारों साइड्स इक्वल होती हैं, इसलिए एरिया ऑफ वन टाइल का कितना हो जाएगा, टेन इंटू टेन। ठीक है, यहाँ पे हमने क्या, किचन का एरिया, यहाँ पे टाइल का एरिया, यहाँ पे किचन रेक्टेंगुलर शेप की है और टाइल स्क्वायर शेप की है। अब नंबर ऑफ टाइल्स रिक्वायर्ड, अब हमें ये बताना है कि कितनी टाइल्स लगेंगी किचन के अंदर। तो एरिया ऑफ फ्लोर, जो भी एरिया ऑफ किचन हम जो फ्लोर था वो लिखेंगे, अपॉन में एरिया ऑफ टाइल, जो भी एरिया ऑफ टाइल हमें निकालेंगे। तो एरिया ऑफ किचन क्या था, twenty two into one eighty, और area of tile ten into ten. अभी हमने इन दोनों को सॉल्व नहीं किया था, तो हम यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे। ये जीरो से जीरो कट हो जाएगा, जीरो से जीरो कट हो जाएगा, तो क्या बचेगा, ट्वेंटी टू into eighteen. जब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 396। अब जो है 22 इंटू 18 जो है वो 396 टाइल्स लगेंगी। टोटल जो टाइल्स लगेंगी अब कितनी लगेंगी किचन के अंदर, 396 जो है टाइल लगेंगी किचन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The fencing of a square garden is 20 metre is length. अब जो गार्डन है उसके चारों तरफ जो फेंसिंग लगी है, जिसको आप एक वायर भी कह सकते हो, उसके चारों तरफ एक वायर लगी हुई है, उसकी लेंथ 20 मीटर यहाँ पे हमें दे रखी है। तो how long is one side of garden. अब गार्डन की जो लंबाई है, लेंथ है, वो निकालनी है। ठीक है, हमें जो है यहाँ पर ये बताया हुआ कि एक गार्डन है, जैसे मान लो ये गार्डन है, ये गार्डन है, इसके चारों तरफ जो है एक फेंसिंग लगी हुई है, यानी कि वायर लगी हुई है। अब वो बोल रहे हैं जो ये वायर है ये टोटल मिला के जो है 20 मीटर है वायर, तो इसकी जो व-, एक गार्डन की जो लेंथ है वो बतानी है। ठीक है, अब ये जो वायर हमें दे रखी है एक तरह से इसको हम पैरामीटर बोलेंगे, क्योंकि ये पूरे गार्डन के ऊपर लगी हुई है। जब वो पूरे गार्डन पे लगी है तो उसमें लेंथ और ब्रेथ दोनों ही आ गई। जब लेंथ और ब्रेथ दोनों ही आ गई उसका, उसकी वायर के अंदर, तो it means वो उसका पैरामीटर हमें पहले से ही दे रखा है। अब जो गार्डन है वो कौन सी शेप में है, स्क्वायर शेप में। एक बार आप फिर देख लीजिए, इस तरीके से गार्डन है और इसके जो चारों तरफ है एक वायर लगी हुई है। ठीक है, चारों तरफ लगी हुई है और उस वायर की लेंथ जो है वो 20 मीटर दे रखी है, तो it means उसकी बाउंड्री पे लगी हुई है और बाउंड्री क्या होती है, पैरामीटर। तो उसकी लेंथ से हमें पता चल गया कि इस स्क्वायर का जो पैरामीटर है वो 20 मीटर है। अब उन्होंने हमें इसकी लेंथ निकालने के लिए बोला, यानी कि इसकी एक साइड निकालने के लिए बोला है। जब इसकी एक साइड निकल जाएँगी तो चारों साइड उसकी इक्वल होती हैं, तो चारों ही निकल जाएँगी, तो हमें एक ही साइड निकालनी पड़ेगी। अब we have a perimeter 20 metre, यानी कि हमारे पास पैरामीटर 20 मीटर दे रखा है। अब इसकी साइड निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होता है, one upon four into perimeter, ये इसका फॉर्मूला है। Side one upon four into perimeter की जगह क्या लिखेंगे, 20, तो फोर वन जा फोर और फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो इसकी साइड कितनी आ गई स्क्वायर की, 5 मीटर। ठीक है, बहुत सिंपल है। उसके बाद हम ये थर्ड देखेंगे। A tin wire 20 centimetre long is form into a rectangle. अब जो टिन वायर है वो 20 सेंटीमीटर एक रेक्टेंगल के ऊपर लगी हुई है, सॉरी अ थिन वायर, पतली वायर जो है एक 20 centimetre long is form into a rectangle. If the width of rectangle is 4 centimetre, अगर उसकी जो विड्थ दे रखी है रेक्टेंगल की 4 सेंटीमीटर, तो what is the length, तो उसकी हमें लेंथ बतानी है। ये भी सेम है, देखो अब यहाँ पे जो रेक्टेंगल की बात हो रही है, ये रेक्टेंगल शेप हो गई, अब वो कह रहे हैं इस रेक्टेंगल शेप के ऊपर एक थिन वायर यानी कि पतली सी वायर जो है इसके चारों तरफ लगी हुई है। ठीक है, उन्होंने बोला है इसके चारों तरफ एक पतली सी वायर लगी हुई है और यहाँ पे जो इसकी विड्थ दे रखी है रेक्टेंगल की वो फोर सेंटीमीटर दे रखी है, यानी कि जो इसकी ये विड्थ है ये फोर सेंटीमीटर दे रखी है। तो इसकी हमें लेंथ निकालनी है, what is the length, तो हमें ये निकालना है। ठीक है, इसके लिए इसका मतलब यही है कि हमें इस रेक्टेंगल का पैरामीटर दे रखा है, क्योंकि उन्होंने यही बोला है कि इसके चारों तरफ जो है thin wire twenty centimetre long is form to the rectangle, इसके चारों तरफ लगी हुई है, it means इसका पैरामीटर हमें दे रखा है। We have a perimeter twenty centimetre, breadth इसकी दे रखी है फोर सेंटीमीटर। अब इसकी लेंथ निकालने के लिए क्या करेंगे, one upon two into perimeter. देखो जब हमें स्क्वायर की लेंथ, जब हमें स्क्वायर की कोई साइड निकालनी होती है तो वन अपॉन फोर करते हैं, क्योंकि उसकी चारों साइड जो है वो इक्वल होती हैं। लेकिन जब हमें रेक्टेंगल की साइड निकालनी होती है तो वो हम वन अपॉन टू करते हैं, क्योंकि जो उसकी आमने सामने वाली जो साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं, चारों तो नहीं इक्वल होती, इसलिए दो इक्वल होती है, दो इधर से और दो इधर से, इसलिए one upon two into twenty. अब टू वन जा टू और, और यहाँ पे आ जाएगा टू वन जा टू, यहाँ जाए टू टेन, टू टेन जा ट्वेंटी, और यहाँ पे जो है फोर सेंटीमीटर की विड्थ दे रखी है तो वो हम यहाँ पे लिख देंगे। अब जो भी इसकी, अ, कटिंग करके जो भी टेन सेंटीमीटर आया, टेन को फोर में से माइनस कर देंगे, टेन सेंटीमीटर माइनस फोर तो क्या आएगा सिक्स सेंटीमीटर, यानी कि लेंथ कितनी आ गई सिक्स सेंटीमीटर जो है वो इसकी लेंथ आ गई। ठीक है, तो यहाँ पे जो है आज हम यहीं तक करते हैं। अब हमने जो आज इस वीडियो में कौन-कौन से फॉर्मूलेस किए हैं वो हम देख लेते हैं इसके अंदर। एक तो है हमने इसमें स्क्वायर पैरीमीटर और स्क्वायर का एरिया अगर निकालना हो तो कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं। जब स्क्वायर का हमें पैरामीटर निकालना होता है और एरिया निकालना होता है तो देखो जब हमें इसका पैरामीटर निकालना है तो फोर इंटू साइड, जो भी साइड दे रखी होगी आपने उसको फोर से मल्टीप्लाई कर देना। अगर हमें स्क्वायर का एरिया निकालना है तो साइड इंटू साइड, जो भी साइड दे रखी होगी आपने उसको दो बार मल्टीप्लाई कर देना, साइड इंटू साइड। अब हमें जो है एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालना है, एरिया ऑफ, अगर हमें एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालना है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला है और पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल, यानी कि जब हमें रेक्टेंगल का एरिया निकालना हो और रेक्टेंगल का अगर पैरामीटर निकालना हो तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा। जब हमें एरिया का, रेक्टेंगल का एरिया निकालना है तो लेंथ इनटू ब्रेथ, और जब हमें रेक्टेंगल का पैरामीटर निकालना है तो two into L plus B, यानी कि जो भी लेंथ ब्रेथ है जो उसको प्लस करके आंसर आएगा आपने उसको टू से मल्टीप्लाई कर देना है। अब हमें मान लो पैरामीटर दे रखा होता है, हमें जो है स्क्वायर की साइड निकालनी है। स्क्वायर की साइड निकालने के लिए one upon four into perimeter, जो भी पैरामीटर दे रखा होगा आपने उसको वन अपॉन फोर कर देना है। ऐसी अगर हमें रेक्टेंगल की साइड निकालनी होती है तो हम क्या करते हैं, one upon two into perimeter, जो भी पैरामीटर दे रखा है हमने उसको वन अपॉन टू कर देंगे। ठीक है, तो आज हमने जो मेन ही है कि स्क्वायर और का पैरामीटर एरिया पढ़ा, रेक्टेंगल का पैरामीटर एरिया, स्क्वायर की साइड कैसे निकालते हैं और रेक्टेंगल की साइड कैसे निकालते हैं, ये आज हमने इसमें देखा। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम इसका आगे का पार्ट कंप्लीट करेंगे। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगने पे लाइक करें और वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.